हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं कक्षा आठवीं विज्ञान अध्ययन जो है यहाँ पर देखा जाए तो प्रकाश। प्रकाश जो है चैप्टर काफ़ी महत्वपूर्ण है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से और ये आपके सिलेबस में है। यहाँ पर जो है हम इस चैप्टर के अंतर्गत हर एक बात को जो है एनालाइज करेंगे, समझेंगे और जानेंगे। ये सब जो होगा आपके एमसीक्यू के अंतर्गत होगा और ये एमसीक्यू हर एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेगा। प्रकाश चैप्टर देखा जाए तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी महत्वपूर्ण है और कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए भी महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं हमारा यहाँ पर क्वेश्चन क्या आया है। यहाँ पर जो हम करने जा रहे हैं काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है, कक्षा आठवीं सीबीएसई एनसीईआरटी के अंतर्गत प्रकाश। ये चैप्टर जो है साइंस का है, आठवीं क्लास के बच्चों के लिए है और ये काफ़ी महत्वपूर्ण है और सीबीएसई के सिलेबस के अंतर्गत है। इसमें जो है हम एनालाइज करेंगे, समझेंगे और जानेंगे हर एक क्वेश्चन एमसीक्यू के अंतर्गत। तो प्रकाश का जो ये चैप्टर है काफ़ी महत्व रखेगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए देखते हैं हमारा यहाँ क्वेश्चन क्या आया है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आया है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन है कि इंद्रधनुष एक प्राकृतिक घटना है। आपको पता है कि इंद्रधनुष कैसे बनता है, यानी rainbow is a natural phenomenon showing here a reflection, deflection, depression, deviation, यानी प्रतिबिंब, ए विपक्षन, बी सी फैलाव और डी डाइवर्जन। क्वेश्चन आपको समझ आ जाना चाहिए। देखिए इंद्रधनुष एक प्राकृतिक घटना है, ठीक है। जैसे कि आपको पता ही है कि बारिश हो जाती है, रेन होती है, उसके बाद क्या होता है, सूरज सूरज निकल जाती है और सूरज निकलने के कारण क्या होता है, सूरज की जब प्रकाश जो वायुमंडल में उपस्थित पानी के कण होते हैं तब उनमें पड़ते हैं तो एक रेनबो निकलती है और ये प्राकृतिक घटना है। और एक महत्वपूर्ण बात ये रहती है कि सूर्य जिस दिशा में होगी उसके विपरीत जो है ये इंद्रधनुष बनेगा। तो आखिर इस घटना को हम क्या कहते हैं, इस घटना का यहाँ पर आपसे जो है नाम पूछ लिया है। देखिए प्राकृतिक घटना तो है, लेकिन अगर आप कहीं फुहारा देखोगे, झरना देखोगे या सूर्य के प्रकाश उस फुहारे में पड़ रहा है तो वहां पर भी आपको इंद्रधनुष जरूर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन तो साफ है कि इंद्रधनुष एक प्राकृतिक घटना है और ये किस कारण से ऐसा है। तो देखा जाए, मैं आपको बता दूं, इसका ऑप्शन ए है प्रतिबिंब करता है, यानी रिफ्लेक्शन, ठीक है। ए प्रतिबिंब यानी रिफ्लेक्शन, इसका आंसर सही है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है।
अगला क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पे आ गया है। क्वेश्चन है, बहुरूप प्रदर्शक बनाने के लिए हमें आवश्यक होती है। बहुरूप दर्शक, बहुरूप दर्शक को क्या कहते हैं? यानी कैलोडोस्कोप, ठीक है। बहुरूप प्रदर्शक बनाने के लिए हमें आवश्यक किस चीज़ की होती है? To be make a kaleidoscope we are require A तीन समतल दर्पण की जरूरत पड़ती है, चार बी जो है चार समतल दर्पण, या सी तीन कांच की चादरें, डी चार कांच की चादरें। क्वेश्चन बहुत दिलचस्प है कि हमें ए कह रहा है कि थ्री प्लान ऑफ मिरर चाहिए, बी कह रहा है फोर प्लान मिरर कह रहा है, सी कह रहा है थ्री ग्लास सीट चाहिए, या डी कह रहा है फोर ग्लास सीट चाहिए। क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है और देखा जाए तो बहुरूप दर्शक बनाने के लिए हमें जो है यहाँ पर तीन समतल दर्पण की जरूरत पड़ेगा, क्योंकि इसी से जो है हम बहुरूपक दर्शक बना सकते हैं और इसके बनाने में तीन समतल दर्पण की जो है महत्वपूर्ण स्थान हो सकता है। तो यहाँ पर देखा जाए तो ए ऑप्शन सही है, यानी थ्री प्लान मिरर। तो जिन बच्चों ने थ्री जो है तीन समतल दर्पण लगाया है उन सबका सही जाएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन जो हमारे समक्ष आया है काफी महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन है, परावर्तक सतह से टकराने वाली प्रकाश की किरण कहलाती है। यानी देखा जाए तो beam of light striking the reflecting surface is called, क्या उसे हम ए परिवर्तित किरण कहते हैं, या बी घटना किरण कहते हैं, या सी अपरिवर्तित किरण कहते हैं, या डी सामान्य किरण कहते हैं। कहते हैं क्वेश्चन काफी दिलचस्प है, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन देख ले तो रिफ्लेक्टिंग रे, बी कहता है इंसिडेंट रे, सी कह रहा है इंटरफेरेक्टेड रे, डी कह रहा है नॉर्मल रे। तो देखा जाए परावर्तक सतह से टकराने वाली प्रकाश की किरण जो है हमेशा ही घटना किरण यानी इंसिडेंट रे कहलाएगा, घटना किरणें यानी इंसिडेंट रे कहलाएगा। तो ये काफी महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है, सात रंगों की पट्टी क्या कहलाती है, यानी band of seven colour is called. क्या उसे हम विबगोयर कहते हैं, यानी V I V G Y O R कहते हैं, या बी हम स्पेक्ट्रम कहते हैं, या सी डिप्रेशन कहते हैं, या रिफ्लेक्शन, यानी विबगोयर कहते हैं, स्पेक्ट्रम कहते हैं, सी फैलाव कहते हैं, डी प्रतिबिंब कहते हैं। तो क्वेश्चन यहाँ काफ़ी महत्वपूर्ण है कि सात रंगों की पट्टी को हम क्या कहते हैं। अगर आप बड़े क्लास में जाओगे तो इसका साफ जो है हमें बहुत कुछ पढ़ने को मिलेगा, क्योंकि इसको हम जो कहते हैं स्पेक्ट्रम कहते हैं, यानी बी ऑप्शन आपका सही है। स्पेक्ट्रम जो है काफ़ी हद तक काफ़ी महत्वपूर्ण होती है और इसमें जो है हम सात रंगों की पट्टी जो है बना सकते हैं और ये जो है आर्टिफिशियल फिनोमेनन है। तो यहाँ पर ऑप्शन जो है बी सही है, स्पेक्ट्रम। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है कि नेत्र गोलक, नेत्र गोलक का अग्रभाग मुड़ा हुआ भाग कहलाता है। नेत्र गोलक का अग्रभाग मुड़ा हुआ भाग कहलाता है, क्यों? The front baggage part of the eyeball is called, क्या कहते हैं? कर्निया कहते हैं, बी रंजित कहते हैं, सी छात्र कहते हैं, डी रेटिना कहते हैं। यानी देखा जाए तो यहाँ पर थोड़ा सा जो है हिंदी में प्रॉब्लम रहेगी, लेकिन ए जो है हम आप हम बता सकते हैं कॉर्निया कहते हैं, बी कोरोइड कहते हैं, सी प्यूपिल कहते हैं या डी रेटिना। यहाँ छात्र जो वर्ड लिया है वो प्यूपिल का है, प्यूपिल का जो हिंदी रूपांतरण छात्र होता है, लेकिन यहाँ छात्र नहीं है, प्यूपिल है। ठीक है, तो आप अपना आंसर सोच सकते हो। देखा जाए तो नेत्र गोलिका का अग्रभाग जो मुड़ा हुआ होता है उसे हम कॉर्निया कहते हैं, यानी ए ऑप्शन आपका सही है। ए ऑप्शन के साथ आप लोग जा सकते हो, ए कॉर्निया है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है कि मानव आंख में छड़ और शंकु के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सी कथन सही है? यानी which of the following statement is correct regarding the rod rods and cones in the human eyes. पहला ऑप्शन बताता है कि शंकु मंद प्रकाश के प्रति संवेदनशील होता है, बी कह रहा है शंकु तेज रोशनी के प्रति संवेदनशील होता है, सी कहता है छड़ तेज रोशनी के प्रति संवेदनशील होता है और डी कहता है कि छड़ जो है रंग समझ सकती है। तो देखा जाए तो यह काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। अगर हम इसको इंग्लिश में रूपांतरण करें तो ए ऑप्शन कहता है cones are sensitive to be dim light, B कहता है cone are the sensitive to the bright light, C कहता है right rods are sensitive to bright light and D कहता है rods can be seen a colour. तो यहाँ काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगर हम इसका सही आंसर पे अगर एनालाइज करें तो मानव आंख में जो हमारा रॉड होता है और जो कोन हो, कॉन्स होते हैं वो के संबंध में देखा जाए तो ये कथन सही रहेगा कि cone are sensitive to bright light, यानी देखा जाए तो जो है रॉड जो है तेज रोशनी के प्रति संवेदनशील होते हैं, यानी यहाँ पर जो है कोन तेज रोशनी के प्रति संवेदनशील होता है। बी ऑप्शन आपका सही है कि जो कोन होता है तेज रोशनी के प्रति संवेदनशील, यानी शंकु जो है तेज रोशनी के प्रति संवेदनशील रहेगा। तो ये क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है।
अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है कि प्रकाश के प्रवर्तन के मामलों में आपतन कोण यानी आई और प्रवर्तन कोण मतलब आर इस प्रकार संबंधित है। यानी देखा जाए तो I R जो है किस प्रकार संबंधित है। तो यहाँ पर आपके ऑप्शन जो रहेंगे काफ़ी महत्वपूर्ण है और हम इसको समझ लेते हैं कि in case of reflection of light the angle of incident I and the angle of reflection R related as, तो किससे रिलेटेड है ये? I equal to are के, ये आई जो है छोटा है आर से, या आई जो है, जो है आई जो है बड़ा है आर से, या कोई निश्चित संबंध नहीं है, या not define to the relations. लेकिन आपको पता होगा कि जब आप कोण बनाते हो तो एक बात साफ होती है कि I is equal to R, या परावर्तन कोण जो है परावर्तन कोण के बराबर होता है। तो I equal to are कहाँ है? ए ऑप्शन। तो ए ऑप्शन आपका सही जाएगा, ए ऑप्शन आप लगा सकते हो, ए इज अ करेक्ट। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है कि वैक्यूम दर्पण के रूप में उपयोग किए जाने वाले दर्पण के प्रकार का नाम बताइए। The name the types of mirror use as a black view mirror. Black view mirror यानी ब्लैक व्यू दर्पण के रूप में उपयोग किए जाने वाले दर्पण के प्रकार का नाम बताइए। जो हम ब्लैक व्यू मिरर देखते हैं उसमें किस प्रकार का जो है मिरर यूज की जाती है? ए समतल दर्पण का उपयोग किया जाता है, बी अवतल दर्पण का, सी उत्तल दर्पण का, या डी इनमें से कोई नहीं। यानी plane mirror A, B concave mirror B, C is a convex mirror and D any of this. तो ये काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन मैं बता दूं, जो बैक व्यू हम देखते हैं ब्लैक यानी ब्लैक व्यू दर्पण के रूप में प्रयोग किए जाने वाले दर्पण के प्रकार का नाम बताएं। तो जर्नल सी बात है, हम इसमें जो है उत्तल दर्पण का उपयोग करते हैं, यानी सी उत्तल दर्पण यानी कन्वेक्स मिरर, कन्वेक्स मिरर का जो है यहाँ पर बखूबी उपयोग किया जाता है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है दृष्टिबाधिता, दृष्टिबाधिता लोग इसका उपयोग करके पढ़ और लिख सकते हैं। किसका उपयोग करके? अब visually impaired people can read and write using a A electrical लेखक, B digital pen, C Braille प्रणाली, डी श्रवण यंत्र। यानी देखा जाए तो जो पहला बता रहा है electrical writer, electronic writer, B बोल रहा है डिजिटल पेन, सी बोल रहा है braille system and D hearing aid.
देखा जाए तो क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है और एग्जाम पॉइंट से भी महत्व रखता है कि दृष्टिबाधित यानी जो अंधे लोग होते हैं, दृष्टिबाधित मतलब होता है जो विजुअली इम्पेयर्ड होते हैं, ठीक है, लोग जो है किसका उपयोग कर सकते हैं और किसका उपयोग करके पढ़ और लिख सकते हैं। तो देखा जाए तो इसका डायरेक्ट आंसर है ब्रेल सिस्टम यानी सी ब्रेल प्रणाली। ब्रेल प्रणाली जो है काफी महत्वपूर्ण है, जिसके द्वारा जो है दृष्टिहीन व्यक्ति जो है महसूस करके अक्षरों को पढ़ और लिख दोनों सकते हैं। तो ये आपने देखा भी होगा कि इनके जो ये अंधे लोग होते हैं तो इनके अक्षर जो होते हैं उभरे हुए होते हैं और ये बहुत आसानी से लिख और पढ़ भी सकते हैं। और आपको पता है कि सीबीएसई में भी दृष्टिहीन विद्यार्थियों के लिए जो है क्वेश्चन रहते हैं। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है और शायद आपको ये बात पता पहले नहीं था। तो यही कहते हैं ना, जब पढ़ोगे तभी समझदार बनोगे और जो बच्चा बार बार कोशिश करता है उसको कामयाबी भी जरूर मिलती है। इस वीडियो को अगर एक बार समझ नहीं आ रहे, दो बार समझिए, जितना हो सके समझिए, लेकिन मुझे पता है कि एक दो बार समझने के बाद आपको सारी बातें क्लियर हो जाएगा। क्योंकि एक कहावत तो आपको पता ही होगा, करत करत अभ्यास ते जन्मत योध सुजान, रस्सी आवत जात तो शिल्पे परत निशान। जो मेहनत करेगा वो जरूर कामयाब होगा और जिसका बार बार कोशिश रहेगा, कहते हैं पत्थर भी घिस जाएगा। तो ये काफी महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन जो हमारे समक्ष आया है, क्वेश्चन है श्वेत प्रकाश का उसके सात घटक रंगों में विभाजित होना कहलाता है। यानी अगर आप सफेद प्रकाश अगर किसी प्रिज्म पे डालते हो तो उससे सात प्रकाश निकलती है और इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? The splitting of white light into its seven constituent of colour is called. क्या ए अपवर्तन कहते हैं यानी रिफ्लेक्ट रिफ्लेक्शन, बी फैलाव यानी डिप्रेशन, सी विचलन यानी डिविएशन एंड डी प्रतिबिंब यानी रिफ्लेक्शन। क्या कह सकते हैं हम इस घटना को? इस श्वेत प्रकाश का उसके सात रंगों में विभाजित होने को हम क्या कहते हैं? और ये सात रंग कब बनता है? जब आप एक प्रिज्म लो और प्रिज्म में व्हाइट लाइट अगर आप गुजारते हो तो प्रिज्म से जो लाइट निकलेगी वो सात रंगों में विभक्त हो जाएगी। तो इस परिघटना को हम क्या कहते हैं? तो देखा जाए इस परिघटना को हम डिस्पर्शन कहेंगे, यानी बी फैलाव, डिस्पर्शन, डिस्पर्शन यानी बी आपका सही है और जिन बच्चों ने बी सोचा है उनका आंसर सही है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है कि निकट दृष्टि दोष को किस के प्रयोग से ठीक किया जा सकता है? यानी निकट दृष्टि दोष को हम किस प्रकार ठीक कर सकते हैं?
Myopia can be corrected by using a, क्या ए अवतल लेंस से, बी उत्तल लेंस से, सी अपारदर्शी लेंस से या डी मैक्रो लेंस से। देखा जाए तो ए ऑप्शन बताता है कनकेव लेंस से, बी बोल रहा है कन्वेक्स लेंस से, सी बोल रहा है उपयुक्त लेंस से और डी मैक्रो लेंस से। आपको मैं बता दूं ये काफ़ी दिलचस्प क्वेश्चन है और एग्जाम में कई बार आ चुका है कि myopia can be correctly by the using a निकट दृष्टि दोष। आपको पता होना चाहिए कि हमारे लिए जो है तीन तरह के दृष्टि दोष होते हैं, एक निकट दृष्टि दोष होते हैं, एक दीर्घ दृष्टि दोष होते हैं और एक जरा दूरदर्शिता होती है। तो निकट दृष्टि दोष के लिए हम जो है हमेशा कनकेव लेंस का उपयोग करेंगे, यानी अवतल लेंस का, और दीर्घ दृष्टि दोष के लिए उत्तल लेंस का उपयोग किया जाता है। यानी दीर्घ दृष्टि दोष अगर कहीं लिखा होगा तो याद रखना उसके लिए उत्तल लेंस का उपयोग किया जाता है और निकट दृष्टि दोष के लिए हम अवतल लेंस यानी कनकेव लेंस का उपयोग करते हैं। यानी ए ऑप्शन आपका सही है और जिन बच्चों ने ए ऑप्शन सोचा है उन सब का आंसर सही होगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है, प्रकाश आंख के माध्यम से प्रवेश करता है। प्रकाश जो है आंख के माध्यम से प्रवेश करता है। A light entry the eyes through, किसके थ्रू एंट्री करता है आंख में? आंख में जो है प्रकाश आंख में किसके माध्यम से प्रवेश करता है? ए आंख लेंस से, बी यानी प्यूपिल यानी छात्र प्यूपिल के लिए यूज किया गया है, सी कर्निया, डी रेटिना। तो किसके लिए यूज किया जा सकता है? तो देखा जाए ए ऑप्शन आइस लेंस बताता है, बी प्यूपिल बता रहा है, सी कॉर्निया बता रहा है, डी रेटिना बता रहा है। तो जनरल सी बात आपको पता होना चाहिए कि प्र, प्रकाश हमारे आंख में जो है कॉर्निया के माध्यम से प्रवेश करता है। यानी देखा जाए तो सी ऑप्शन आपका सही है, कॉर्निया। ठीक है, कॉर्निया के कारण जो है प्रकाश हमारे आंखों में प्रवेश करता है। तो ये ऑप्शन जिन बच्चों ने सी ऑप्शन चुना है उन सब का आंसर सही है और सी ऑप्शन कर लिया ही सही है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है, आंख के रेटिना में संवेदी कोशिका से रहित क्षेत्र क्या कहलाता है? आंख के रेटिना में संवेदी कोशिकाओं से रहित क्षेत्र को हम क्या कहते हैं? In the retina of the eye the area having no sensory cell is called. क्या उसे हम आइरिस कहते हैं या बी राइट स्पॉट कहते हैं, ब्लाइंड स्पॉट कहते हैं, या सी कर्निया कहते हैं, या डी डार्क स्पॉट कहते हैं?
यानी A iris, B blind spot, C cornea, D dark spot. तो क्या कहते हो आप? आंख के रेटिना में संवेदी कोशिका के रहित क्षेत्र को, जो संवेदनशील नहीं है, संवेदनशील से रहित है, there is a not a here retina is eyes there area is having no sensory cell is called, तो उसे हम दोस्तों क्या कहते हैं? ब्लाइंड स्पॉट, यानी B option, white spot, why blind spot is B option आपका सही है। और जिन बच्चों ने बी ऑप्शन सोचा उन सब का ऑप्शन सही रहेगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है हमारे समक्ष। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है कि यदि प्रकाश समतल दर्पण पर लंबवत गिरता है, यदि प्रकाश समतल दर्पण पर लंबवत गिरता है तो वह किस कोण पर परिवर्तित होगा? ए 45 डिग्री पे, बी 90 डिग्री पे, सी 180 या डी 360। यदि देखा जाए तो if light fall the perpendicular on the plane mirror, what will be the angle in which the will be reflected? You know that काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर है। अगर देखिए यदि प्रकाश समतल दर्पण पर लंबवत गिरेगा तो यहाँ पर कोण जो होगा परिवर्तित होगा और वो कोण जो है 180 डिग्री का बनाएगा। क्योंकि एक बात सच्चाई है कि अगर हम कोई समतल दर्पण पर लंबवत अगर हम प्रकाश की जो है गिराते हैं तो उसका जो है हमेशा 180 डिग्री बनेगा, यानी पूरा फैल जाएगा, पूरा सीधा सीधा फैल जाएगा, तो वो 180 डिग्री बनाएगा। तो यहाँ पर जिन बच्चों ने 180 डिग्री सोचा उनका सबका आंसर सही जाएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है, उल्लू रात में तो साफ देख सकता है लेकिन दिन में नहीं, क्योंकि ऐसा क्यों होता है? आपने उल्लू देखा ही होगा, उल्लू जो है रात में देखता है क्योंकि जो है ये नॉक्टर्नल एनिमल कहलाता है, लेकिन वो दिन में देख नहीं पाता है। इसका कारण क्या है? An owl can be seen clearly at the night but not a day time because it has, क्या हो सकता है? क्या उसका अधिक जो है रॉड और जो है कुछ कोन है, या बी कहता है कम जो है उसका रॉड है और अधिक कोन है, या सी कहता है अधिक जो है रॉड है और अधिक कोन है, या डी कम रॉड है और कम कोन है। क्या हो सकता है कि more rod and a few cone, less rod and more cone, C कहता है more rod and more cone, और डी कह रहा है less rod and the less cone. Question बहुत दिलचस्प है, आंसर यहाँ सोचने वाली बात है।
तो मैं बता दूं इसका आंसर क्या हो सकता है। इसका आंसर होगा more rod and few cones, यानी अधिक जो होगा छड़े होगी और कुछ शंकु। अधिक रॉड होने के, मोर रॉड होने के कारण यही होती है, और फ्यू कोन होने के कारण जो है उल्लू को रात में तो बहुत ही अच्छे से दिख जाता है, लेकिन दिन में देखने के लिए अप्लीकेबल नहीं हो पाता है। तो ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, काफ़ी ज़रूरी है। अगर आपको समझ में आया, अच्छा लगा, तो जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए। और शेयर करने के लिए कुछ नहीं करना होता है, यूट्यूब से लिंक को कॉपी करना होता है और व्हाट्सएप से लगाना होता है। देखिए अगर आप Tripan study centre के लिए इतना कुछ कीजिएगा तो आपके लिए Tripan study centre जो है बहुत ही महत्वपूर्ण चैनल है, और यहाँ पर एट्थ से लेके एम ए तक के बच्चों के लिए सारे वीडियो उपलब्ध हैं। तो यहाँ पर अगर एक बार आप जुड़ जाइएगा तो कभी भी नहीं जाइएगा। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसलिए शेयर की भावना हमेशा आपके मन में होना चाहिए। अपने दोस्तों से, सहपाठियों से शेयर कीजिए वीडियो, जितना हो सके शेयर कीजिए, क्योंकि उनको भी समझना है, उनको भी जानना है। पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो, समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है और चाहते हो कि और भी वीडियो आपको इसी प्रकार प्राप्त होता रहे, तो जर्नल सी बात है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव कीजिए, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तो एट से लेके एम ए तक मेरे पास ही पाइएगा। सोचिए नहीं, विचार ना कीजिए, अभी Tripan study centre को सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव कीजिए।